देखिए, लिखने वाले अपनी तकदीर टूटी हुई कलम से भी लिख देते हैं। कहने का मतलब यह है कि आप सुविधाओं के अभाव में भी जो है सफल हो सकते हैं, लेकिन अगर आप बहानेबाज हैं तो आपको कितनी भी सुविधाएँ मिल जाएं आप जो है सफल नहीं बन पाएंगे, ठीक है। तो आपके पास जो भी वर्तमान में सुविधाएं हैं, जितना आपका जो है संसाधन उपलब्ध है वर्तमान में, उसके सहारे सफलता की सीढ़ी चढ़ते रहिए। देखिए, आज है 12 अगस्त का दिन और आज की वीडियो में टोटल 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पे हम चर्चा करेंगे। और देखिए, आज रक्षाबंधन भी है, कल भी था, तो कहीं पे कल मनाया गया और कहीं पे आज मनाया जाएगा। वैसे भी सरकार ने जो है छुट्टी आज ही दी है। तो आपको मैं जो है रक्षाबंधन की सबसे पहले शुभकामनाएं देना चाहूँगा, हैप्पी रक्षाबंधन, ठीक है। और देखिए, जो लोग नए हैं चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे और बेल आइकॉन प्रेस कर देंगे ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन उनको मिलता रहे, और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। देखिए, कल मैंने बिहार के बारे में पूछा था, तो कल एक हमारे बहुत ही अच्छे छात्र हैं दीपक शर्मा, तो उन्होंने बहुत डिटेल में बिहार के बारे में लिखा था। आप कल के वीडियो में उनका कमेंट पढ़ सकते हैं। और देखिए, आपसे मैं जिस भी राज्य के बारे में कोई जानकारी पूछता हूँ उसका उत्तर जरूर दिया कीजिए। जितनी भी डिटेल पता है सारे डिटेल को कमेंट बॉक्स में लिखने का प्रयास कीजिए। इससे क्या होगा, आपका रिवीजन हो जाएगा और एग्जाम के समय आपको सारी चीज़ें बिल्कुल जो है याद रहेंगी। देखिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में खबरों में रही मनीषा कल्याण किस खेल से जुड़ी हुई है? तो देखिए, जो मनीषा कल्याण है ये एक भारतीय फुटबॉलर हैं, यहाँ पे इनकी फ़ोटो दिख रही है। और एक और इस समय जो है फुटबॉलर चर्चा में है जिनका नाम है सुनील छेत्री, जो कि इंडियन फुटबॉल टीम के कैप्टन हैं। तो मनीषा कल्याण को और सुनील छेत्री को, इन दोनों को क्रमशः ए I F F यानी कि ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन महिला और पुरुष श्रेणी में फुटबॉलर ऑफ द ईयर चुना गया है। याद रखिएगा इसको, ये दोनों नाम आपको याद रखने पड़ेंगे, ये प्रश्न एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए, जो भारत के राष्ट्रीय कप्तान सुनील छेत्री हैं, ये सक्रिय अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ियों में वर्तमान में तीसरे सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी हैं, तो इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। और मनीषा कल्याण के बारे में जानकारी ये है कि मनीषा ने पिछले सीजन के लिए महिला emerging football footballer of the year का खिताब जीता था। तो यहाँ पे दो पॉइंट आपको एक्स्ट्रा मिल गए, दोनों को याद रखिएगा। देखिए, जो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन है, इसकी स्थापना 23 जून उन्नीस सौ सैंतीस को की गई थी। इसका मुख्यालय आपका द्वारका दिल्ली में स्थित है। अगला कि हाल ही में चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड में ओपन सेक्शन में किस देश ने स्वर्ण पदक जीता? तो देखिए, जो आपका उज्बेकिस्तान है, ये इसने अभी हाल ही में चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड के ओपन सेक्शन में जो है स्वर्ण पदक जीता है। और देखिए, जो ये चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड था तो इसके ओपन सेक्शन में जो है आर्मेनिया और भारत की टीम ने जो है क्रमशः रजत पदक और कांस्य पदक जीता। सरल शब्दों में इसको हम ऐसे याद कर सकते हैं ये अभी हाल ही में चेन्नई में आयोजित चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड के ओपन वर्ग में उज्बेकिस्तान की टीम ने स्वर्ण पदक जीता, जबकि आर्मेनिया की टीम ने जो है रजत पदक यानी कि सिल्वर मेडल जीता और भारत की टीम ने जो है कांस्य पदक जीता था।
तो ये पुरुष टीम के बारे में बात हुई थी। और महिला वर्ग में जो है यूक्रेन ने जो है स्वर्ण पदक जीता ओपन सेक्शन में, और ओपन सेक्शन में जॉर्जिया ने रजत पदक जीता, जबकि भारत की जो महिला टीम थी इसने कांस्य पदक यानी कि ब्रॉन्ज मेडल जीता। और देखिए टीम इवेंट में पदकों के अलावा व्यक्तिगत प्रदर्शनों के आधार पर भी भारतीय खिलाड़ियों ने दो स्वर्ण, एक रजत और चार एक कांस्य पदक सहित कुल सात पदक जीते चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड में। देखिए भारत के जो आपके डी गुकेश हैं और सीरीन हैं, क्रमशः इन दोनों ने शीर्ष और दूसरे बोर्ड पर, जबकि अर्जुन इरिगैसी ने तीसरे बोर्ड में रजत पदक भी हासिल किया। और देखिए आर प्रज्ञानंदा जो आपके हैं भारत के, इन्होंने तीसरे बोर्ड में, आर वैशाली ने तीसरे बोर्ड में, तानिया सचदेव ने तीसरे बोर्ड में, दिव्या देशमुख ने रिजर्व बोर्ड में व्यक्तिगत कांस्य पदक भी जीते हैं इस ओलंपियाड में। और देखिए इस चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड में भारत के लिए सबसे खास बात यह रही कि भारत ने प्रतिष्ठित ग्रेपिंडाशविली कप भी जीता। और ये कप किसको दिया जाता है? ये जो ग्रेपिंडाशविली कप है ये ओपन और महिला दोनों वर्गों में बेहतरीन सामूहिक प्रदर्शन करने वाले देश को दिया जाता है और ये इस बार भारत को मिला है। देखिए जो आपका फाइट शतरंज ओलंपियाड है इसके बारे में आपको फिर से एक बार अपडेट कर दूं कि इस साल इसका चौवालीसवां संस्करण आयोजित किया गया था और 2022 में आयोजित जो आपका ये चौवालीसवां संस्करण है ये पहली बार भारत में आयोजित किया गया था और इसके आयोजन की तिथि थी 29 जुलाई से 10 अगस्त, यानी कि 29 जुलाई को ये शुरू हुआ था और 10 अगस्त को समाप्त हुआ। इसका आयोजन स्थल रहा तमिलनाडु में जो आपका चेन्नई है, चेन्नई में एक प्लेस है शेरेटन मामल्लपुरम रिजॉर्ट और कन्वेंशन सेंटर, तो इसके द्वारा जो है फोर पॉइंट पर ये आयोजित किया गया था। मतलब सरल शब्दों में याद कर लीजिए कि जो आपका तमिलनाडु में एक प्लेस है मामल्लपुरम, वहीं पर इसका आयोजन किया गया था। देखिए जो आपका फाइट कांग्रेस था इसने ये डिसाइड भी किया है कि 2026 में जो आपका शतरंज ओलंपियाड होगा इसकी मेजबानी उज्बेकिस्तान करेगा और 2022 में किसने की? भारत ने की। ठीक है, तो अगला आयोजन कहाँ पे होगा ये मैंने आपको अपडेट कर दिया। इस बार का आयोजन जो है ये तमिलनाडु के मामल्लपुरम में किया गया था 29 जुलाई से 10 अगस्त तक। डेट और प्लेस दोनों याद रखिएगा। बाकी जितनी भी डिटेल मैंने बताई है अगर उनको मैंने प्रश्न के रूप में बताया होता तो कम से कम 10 प्रश्न ओलंपियाड से ही हो गए थे, लेकिन उसको मैंने एक ही प्रश्न में समेट दिया ताकि आप आसानी से उसको याद कर सकें। अगला प्रश्न है कि किस कंपनी ने दूसरी पीढ़ी यानी कि टू जी का इथेनॉल प्लांट विकसित किया है जिसका हाल ही में उद्घाटन किया गया। तो देखिए जो आपका ये दूसरी पीढ़ी का इथेनॉल प्लांट है इसका उद्घाटन पीएम मोदी के द्वारा अभी हाल ही में किया गया और जिस कंपनी ने इसको विकसित किया उसका नाम है आईओसीएल यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड। देखिए जो भारत के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, इन्होंने पानीपत हरियाणा में अभी हाल ही में दूसरी पीढ़ी के इथेनॉल संयंत्र को समर्पित किया है देश को।
और देश में जैव ईंधन के उत्पादन और उपयोग को बढ़ावा देने के लिए इस टू जी जैव ईंधन संयंत्र को स्थापित किया गया है। कहाँ पर? हरियाणा में, ठीक है, हरियाणा के पानीपत में। और देखिए इस इथेनॉल संयंत्र को इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी कि आई ओ सी एल के द्वारा 900 करोड़ रुपए से अधिक की अनुमानित लागत से विकसित किया गया है। और ये संयंत्र जो है ये सालाना लगभग तीन करोड़ लीटर इथेनॉल उत्पादन करने के लिए सालाना लगभग दो लाख टन चावल के भूसे का उपयोग करेगा। यानी कि लगभग यहाँ पे तीन करोड़ लीटर इथेनॉल का उत्पादन किया जाएगा हर साल। ये उत्पादन बढ़ भी सकता है, अभी तो इसका जो है उद्घाटन किया गया है, यहाँ पे प्रोडक्शन शुरू होगा। देखिए वैसे भी सरकार जो है एथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल चला रही है, यानी कि पेट्रोल में एथेनॉल मिलाने की योजना जो है इसने शुरू की थी और एथेनॉल ब्लेंडेड ब्लेंडेड पेट्रोल भी आपको मार्केट में मिल रहा है। तो सरकार जो है लगभग चाहती है कि इसका जो परसेंटेज है जिसको मतलब पेट्रोल में एथेनॉल मिलाने का, इसको बढ़ाया जाए, कम से कम 25 से 30 परसेंट किया जाए। तो इसीलिए एथेनॉल का प्रोडक्शन सरकार बढ़ा रही है। देखिए सबसे खास बात इस प्रश्न में ये रहा कि जो आपका हरियाणा में स्थित पानीपत है, ठीक है, तो पानीपत में ही इस दूसरी पीढ़ी के एथेनॉल प्लांट को जो है स्थापित किया गया है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा। तो ये चीज़ याद रखिएगा। अगला कि open network for digital commerce में शामिल होने वाली पहली वैश्विक बिग टेक कंपनी कौन सी है? तो देखिए open network for digital का, कॉमर्स में शामिल होने वाली पहली वैश्विक बिग टेक कंपनी आपकी है माइक्रोसॉफ्ट। देखिए जो आपका open network for digital commerce है, ये है क्या चीज़? देखिए open network for digital commerce जो है ये अपनी तरह का पहला ओपन नेटवर्क विकसित करने के लिए भारत सरकार का एक पहल है। देखिए माइक्रोसॉफ्ट ने जल्द ही भारतीय बाजार में अपने ऐप के जरिए सोशल ई कॉमर्स को पेश करने की योजना बनाई है। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस भारतीय सशस्त्र बल ने हिम ड्रोन अथान कार्यक्रम शुरू किया? देखिए जो आपका हिम ड्रोन अथान कार्यक्रम है इसको शुरू किया है इंडियन आर्मी यानी कि भारतीय सेना ने। देखिए भारतीय सेना ने ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया के सहयोग से ये हिम ड्रोन थान कार्यक्रम को जो है शुरू किया है। और ये कार्यक्रम जो है ये उद्योग, अकादमिक और सॉफ्टवेयर डेवलपर्स और ड्रोन उत्पाद निर्माताओं सहित सभी धारकों को जोड़ता है। अगला प्रश्न है कि विश्व का सबसे ऊंचा जो रेलवे पुल है ये भारत के किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है, इसको स्थापित किया गया है, बनाया गया है। तो देखिए जो भारत का सबसे ऊंचा यानी कि भारत का तो है ये विश्व का भी है, ठीक है, तो विश्व का जो सबसे ऊंचा और भारत का भी सबसे ऊंचा जो रेलवे पुल है इसको जम्मू कश्मीर में बनाया गया है चेनाब नदी पर, इसका नाम है चेनाब ब्रिज। और देखिए चेनाब ब्रिज जो है ये दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज है, याद रखिएगा अगर आपको एक नंबर चाहिए किसी भी परीक्षा में।
देखिए, जो दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज है तो इसका जो स्टील आर्क है ये पिछले साल बनकर तैयार हो गया था, यानी कि ये वाला जो पार्ट है ये तैयार हो गया था, जबकि ओवर आर्क डेक का काम पूरा होने जा रहा है वर्तमान में, यानी कि जो ओवर आर्क डेक है, ठीक है, तो ये भी अब जो है पूरा हो गया लगभग, और हो सकता है इस साल के अंत तक जो है इस पुल को जो है शुरू कर दिया जाए, इस पर ट्रेन चलने लगे। तो याद रखिएगा, जो दुनिया का सबसे ऊंचा यानी कि विश्व का सबसे ऊंचा रेल पुल है ये जम्मू कश्मीर में चेनाब नदी पर बनाया गया है, इसका नाम है चेनाब ब्रिज। अगला कि हाल ही में किस राज्य ने नया अनुच्छेद तीन ए सम्मिलित करने के लिए संविधान संशोधन विधेयक 2022 पेश किया? देखिए, जो आपका ये अनुच्छेद तीन ए है ये क्या चीज़ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, ये राज्य आपका आंध्र प्रदेश है जिसने नया अनुच्छेद तीन ए सम्मिलित करने के लिए संविधान संशोधन विधेयक 2022 पेश किया है। देखिए, जो आपका अनुच्छेद तीन ए है, ठीक है, ये राज्य विधायिकाओं को उनके क्षेत्र में एक या अधिक राजधानियों को स्थापित करने के लिए स्पष्ट विधायी क्षमता प्रदान करता है। और देखिए, जो राज्य सरकार है इसकी आंध्र प्रदेश के लिए तीन राजधानियां विकसित करने की जो है योजना पहले ही थी। देखिए, आपको मैंने बताया था, अगर आप कंटिन्यू पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको पता होगा, मैंने बताया था आपको कि जो है आंध्र प्रदेश जो है ये अपनी तीन तीन राजधानियों की इसने घोषणा की थी, लेकिन सरकार ने इसको जो है अप्रूवल नहीं दिया। तो इसीलिए जो है ये ये तीन ए जो अनुच्छेद तीन है इसमें जो है ये संशोधन करना चाहता है ताकि ये तीन तीन राजधानियां रख सके कौन, आंध्र प्रदेश राज्य। देखिए, आंध्र प्रदेश के बारे में बात करें तो इसकी कैपिटल है अमरावती, गवर्नर यहाँ के विश्वभूषण हरिचंदन और चीफ मिनिस्टर हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी। आंध्र प्रदेश की स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को की गई थी। अगला कि हाल ही में किसने अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र अधिनियम 2019 में संशोधन करने के लिए एक विधेयक पेश किया? तो देखिए, जो भारत के कानून मंत्री हैं किरण रिजिजू, इन्होंने भी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र अधिनियम 2019 में संशोधन करने के लिए संसद में एक विधेयक पेश किया था। और देखिए, जो आपका ये संशोधन विधेयक है ये कानून मंत्री किरण रिजिजू द्वारा अभी हाल ही में नई दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र विधेयक का नाम बदलकर भारत अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र करने के हेतु जो है पेश किया गया था। यानी कि ये नाम बदलना चाहते हैं किसका, दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र का, और क्या करना चाहते हैं, भारत अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र। देखिए, जो आपका नई दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र है ये मध्यस्थता और सुलह की कार्रवाई करने के लिए नई दिल्ली में स्थित जो आपका एक स्वायत्त संस्थान है और ये वर्ष 2019 में स्थापित किया गया था और संसद के अधिनियम के दौरान राष्ट्रीय महत्व के संस्थान के रूप में इसको घोषित किया गया था।
और अगला प्रश्न हमारा है कि विश्व के स्वदेशी लोगों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस यानी कि international day of the world's indigenous people किस दिन मनाया गया? तो देखिए हमने 9 अगस्त को सेलिब्रेट किया था विश्व के स्वदेशी लोगों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। और देखिए वर्ष 2022 में विश्व के स्वदेशी लोगों के अंतर्राष्ट्रीय दिवस की थीम है पारंपरिक ज्ञान के संरक्षण और प्रसारण में स्वदेशी महिलाओं की भूमिका। इसको नोट कर लीजिएगा। और दसवां प्रश्न हमारा है कि 9 अगस्त को किस देश में नागासाकी दिवस मनाया जाता है? इसका आंसर बताइए, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। अभी देखिए कुछ दिनों पहले मैंने बताया था 7 अगस्त के वीडियो में हिरोशिमा दिवस के बारे में, ठीक है, तो उसी से संबंधित ये भी है। देखिए 9 अगस्त को जापान में नागासाकी दिवस मनाया जाता है। देखिए एक घटना 1945 में हुई थी। 1945 में जो है 6 अगस्त को जो है एक परमाणु हमला किया गया था अमेरिका के द्वारा, और उसके बाद फिर 9 अगस्त को दूसरा जो है परमाणु हमला किया गया था। तो जो 6 अगस्त को जो है जो परमाणु हमला हुआ था जापान में जो है, जापान के हिरोशिमा शहर में यह हमला हुआ था। और उस समय जो है लिटिल बॉयज नाम का एक जो है बम गिराया गया था, परमाणु बम, जो आपका जापान का हिरोशिमा शहर है वहाँ पर, ठीक है। तो 6 अगस्त को गिराया गया था ये बम, इसलिए जो है 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाते हैं। बाकी 1945 में 9 अगस्त को जो है जो नागासाकी शहर है जापान का, वहाँ पर फैट नाम, फैट मैन नाम का एक परमाणु बम गिराया गया था। ये बम कुछ इस प्रकार से दिखता था और इस फैट मैन को जो है U S B twenty nine bomber से गिराया गया था। इसने जो है बीस हज़ार से अधिक लोगों की जान ले ली थी। तो इसलिए जो है इसको याद करने के लिए 9 अगस्त को नागासाकी दिवस मनाया जाता है हर साल जापान में। और देखिए इस साल जापान बमबारी का सतहत्तरवां बरसी मना रहा है। तो ये थे आपके आज के सभी धमाकेदार प्रश्न। और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन अपडेट पे। तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर बताएंगे और कल का वीडियो देख के उसको रिवाइज कर डालिएगा। देखिए प्रश्न आज का पहला वाला है कि हाल ही में किस अभिनेता को मरणोपरांत कर्नाटक रत्न से सम्मानित किया गया, बताइए। इसका उत्तर आपको कल के वीडियो में मिल जाएगा। और देखिए दूसरा था कि डिफेंस एक्सपो का बारहवां संस्करण कहाँ पर आयोजित होगा, बताइए। ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मतलब कहा जाए कि अगर 100 में 100 परसेंट जो है संभावना इसकी है किसी भी परीक्षा में पूछे जाने की। बताइए आंसर इसका। नहीं पता तो कल का वीडियो देख के उसको रिवीजन कर लीजिएगा उसका। तीसरा प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में आज़ादी के 75 साल पूरे होने पर किसने इंडिया की उड़ान परियोजना को लॉन्च किया, बताइए। चौथा कि हाल ही में किसने बिहार के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया, बताइए। पांचवा कि कौन सा बैंक नए टैक्स प्लेटफॉर्म पर पेमेंट गेटवे सूचीबद्ध करने वाला पहला बैंक बन गया, बताइए।
और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन के सही उत्तरों की। तो कल का पहला प्रश्न था कि महिला मुक्केबाज नीतू घनघास ने बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेलों में कौन सा पदक जीता था? तो देखिए इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। और कॉमनवेल्थ गेम 2022 में निखत जरी ने भी बॉक्सिंग में जो है गोल्ड मेडल जीता था। और देखिए मिस इंडिया यूएसए का ताज हाल ही में जीता है आर्या वालवेकर ने। और हाल ही में जो है दलाई लामा को लद्दाख के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से जो है नवाजा गया है। और हाल ही में जो आपका महिला और बाल विकास मंत्रालय है, इसने बच्चों के कल्याण और पुनर्वास के लिए मिशन वात्सल्य योजना लागू की है। तो आपका रिवीजन भी हो गया आ, कल के और परसों के प्रश्नों का। तो कमेंट बॉक्स में बताइए आपको वीडियो कैसा लगा और इसको लाइक और शेयर कर दीजिएगा, कम से कम दो लोगों को इसको शेयर जरूर किया कीजिए, ठीक है। तो इसी के साथ आप रक्षाबंधन सेलिब्रेट कीजिए, हैप्पी रक्षाबंधन, धन्यवाद।